हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बार्मेर में साथ विदान सबा सीटों पर चुनाव लगने का एलान कर दिया शुक्रवार की रोज ऐसी एश्टी एकता मंच ने बैठक का आयोजन कर डॉक्टर राहूल बामनिया को अपना उमीदवार बताया वोई ठीक दूसरी दिन शनिवार को एसी एश्टी वर के लोगों ने इसका विरुद करना शुरू कर दिया बार्मेर जिला मुख्याले पर शुक्रवार की रोज प्रेस कॉन्फरेंस का आयोजन कर और सुचित जाती जन जाती के कदवर नेता मुला रा मेगवाल ने डॉक्टर राहूल बामनिया के नाम के allow पर सवाल खड़े किये है मेगवाल ने कहा कि एसी एश्टी मंच में पाँच मिदवारों के नाम काफी दुने से सामने आ रहे थे उन नामों में से किसी का नाम सामने नहीं आया, वोई सर्व सहमती की बात कहकर अपनी मरजी से डॉक्टर राहूल के नाम पर मोहर लगा दी गई, जबकि किसी को बैठक ने बोलने का मौका तक नहीं दिया गया, और ना ही सहमती ले गई, वोई प्रेसवारता में उन्होंने कह रहे हैं, S.C.H.T. वर के लोगों ने कहा कि यह एक सोची समझी साजिश की तहट, S.C.H.T. के वोटरों को तोड़ कर भाश्पा को फायदा पहुचाने की कोशिश की जारी है, वोई वर को बदनाम किया जा रहा है, उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस से S.C.H.T. वर को अलग तल मसूरिया, एड़ोकेट प्रेम प्रकास, एड़ोकेट नवल किशोर लिलावत ने भी S.C.H.T. एकता मंच पर अपत्ति जताई, इस दवरान बड़ी संक्या में S.C.H.T. वर के लोग मौजूद रहे, बारमेर से जावुप टीवी की रिपोर्ट